RBI ने फिनटेक कंपनियों पर बड़ी कार्रवाई की है। RBI ने देश के बड़े पेमेंट गेटवे रेजरपे और Cashfree को अस्थायी रूप से अपने पेमेंट प्रोसेसिंग बिजनेस के लिए नए ग्राहक बनाने से रोक दिया है। बैंकिंग रेगुलेटर के आदेश पर रेजरपे ने कहा है कि यह अस्थायी कदम है और इसका रेजरपे के मौजूदा बिजनेस ऑपरेशन पर कोई असर नहीं होगा। रेजरपे को पेमेंट एग्रीगेटर का लाइसेंस जुलाई के महीने में ही मिला था। सर, इसके साथ भी वही हुआ जो पेटीएम के साथ हुआ था?
हाँ, और इसके साथ कुछ और भी हुआ है। <clears throat> मनी सेंट्रल के इस विशेष संस्करण में आपका स्वागत है। रिजर्व बैंक लगातार fintech कंपनियों पर सख्ती कर रहा है। पेटीएम पर इससे पहले कार्रवाई हुई थी जब उसे नए ग्राहकों को जोड़ने से रोक दिया गया था, और अब निशाना है Cashfree और Razorpay. Cashfree और रेजरपे को के साथ दो बड़ी चीज़ें हुई हैं इस पूरे फैसले में, जिनके कारण अब ये नए ग्राहक नहीं जोड़ पाएंगे। जो Razorpay की जो ओनरशिप फर्म है कैलिफोर्निया की स्ट्राइप, उससे ये कहा गया है कि वो भारत में अपना एक एस्क्रो अकाउंट खोले। दरअसल इन दोनों कंपनियों से RBI ने कहा है कि उन्हें अपने कामकाज का सिक्योरिटी ऑडिट सबमिट करना पड़ेगा और सिक्योरिटी ऑडिट कराने के बाद ही इनके पेमेंट एग्रीगेटर के लाइसेंस अप्रूव किए जाएंगे। पेमेंट एग्रीगेटर वो कंपनियां होती हैं जिनके जरिए आप जब ऑनलाइन खरीद करते हैं या कहीं जाकर क्रेडिट कार्ड स्वाइप करते हैं तो वो कंपनियां आपसे पैसा कलेक्ट करके बैंकों के जरिए बैंकों और ग्राहक और विक्रेताओं के बीच में उसे बांटती हैं। और अब ये तीसरी महत्वपूर्ण कंपनी भारतीय बाजार की है जिसका पेमेंट लाइसेंस रिन्यूअल मुश्किल में फंसता दिख रहा है।